नमस्कार दोस्तों, N.D. GOHIL यूट्यूब चैनल में आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम hindi vyakaran के अंतर्गत विराम चिन्हों की बिल्कुल सरल भाषा में समझ प्राप्त करेंगे और साथ ही साथ उनके उदाहरणों, उनकी उपयोगिता के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले देखते हैं विराम चिन्ह की परिभाषा, अर्थात विराम चिन्ह किसे कहा जाता है। भाषा के लिखित रूप में विराम या ठहराव को सूचित करने वाले संकेत अर्थात चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। विराम चिन्ह का अर्थ ठहराव होता है। हम बातचीत के दौरान अपनी बात कहने के लिए, समझाने के लिए, किसी बात पर विशेष बल देने के लिए या अपनी बात का संपूर्ण भाव स्पष्ट करने के लिए कहीं कम या अधिक समय के लिए विराम लेते हैं। भाषा के लिखित रूप में इस विराम को दर्शाने के लिए विभिन्न संकेत या चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, जिन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। तो आइए दोस्तों, अब कुछ उदाहरण देखते हैं। पहला वाक्य है, सीता सो रही है। दूसरा है, रोहन, महेश और कमल खेल रहे हैं। तीसरा वाक्य है, रवि गाना गा रहा है। चौथा वाक्य है, तुम कहाँ रहते हो। पांचवा वाक्य है, अरे तुम कब आए। तो दोस्तों, यहाँ पर हम पांच वाक्य देखते हैं तो उनमें हमें अलग-अलग प्रकार के विराम चिन्ह देखने को मिलते हैं। जैसे कि पहले वाक्य में हमें सिर्फ अंत में विराम चिन्ह देखने को मिल रहा है, जो कि वाक्य को पूर्ण होने की ओर इशारा करता है। जबकि दूसरे वाक्य में हमें रोहन के पीछे एक विराम चिन्ह दिखाई दे रहा है, जो कि अल्प विराम है। वह हमें दिखाता है कि यहाँ हमें थोड़ा रुकना है और फिर आगे चलना है। उसी प्रकार चौथा वाक्य जो है वह कोई जानकारी प्राप्त करने हेतु प्रश्न पूछा गया है, इसलिए उसके पीछे प्रश्नार्थक चिन्ह रखा गया या प्रश्न सूचक चिन्ह रखा गया है। और अंतिम वाक्य में अरे के पीछे उद्गार या आश्चर्यजनक चिन्ह रखा गया है, क्योंकि यह किसी भाव को दर्शाता है। आश्चर्य, खुशी या दुख के भाव को दर्शाने के लिए इसका प्रयोग होता है। तो हिंदी में ऐसे और भी विराम चिन्ह हैं जिनका प्रयोग किया जाता है। तो आइए अब हम उनके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं।
तो सबसे पहले हम पूर्ण विराम के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जो कि हमें कुछ इस प्रकार दिखता है कि वह खड़ी पाई के रूप में होता है। तो पूर्ण विराम की समझ प्राप्त करते हैं। पूर्ण विराम का उपयोग वाक्य या फिर विधान वाक्य पूर्ण होने के बाद किया जाता है। इसका अर्थ होता है कि यहाँ वाक्य समाप्त हो गया है। उदाहरण देखते हैं, जैसे बच्चे खेल रहे हैं, मोहन पढ़ रहा है, किताब मेज पर रखी हुई थी। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि वाक्य की पूर्णाहुति में तीनों वाक्यों में पूर्ण विराम का उपयोग किया गया है। तो यहाँ से हम समझते हैं कि यह वाक्य जो है वह विधि वाक्य या विधान वाक्य है और यहाँ पर वाक्य या बात की पूर्ति हो जाती है, इसलिए इसे पूर्ण विराम कहा जाता है। दूसरा viramchihn है अल्प विराम। तो आइए उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अल्प विराम का अर्थ थोड़ी देर के लिए रुकना होता है। भाषा के लिखित रूप में बात को कहने के लिए या बात को अच्छी तरह समझाने के लिए वाक्य में कई बार थोड़े-थोड़े समय के लिए रुकना पड़ता है। इसी थोड़े समय के ठहराव को संकेत चिन्ह के रूप में लिखने के लिए जिस viramchihn का प्रयोग किया जाता है उसे अल्प viramchihn कहते हैं। जैसे कि माँ ने कहा, मुझे तुम पर गर्व है। दूसरा वाक्य देखते हैं, रमेश, महेश, सुरेश आदि घूमने जयपुर गए। तीसरा वाक्य है, चाय, बिस्किट, नमकीन और शक्कर लेते आना। तो दोस्तों यहाँ पर हम इन वाक्यों को देखें तो हम इनको पढ़ते हुए समझ सकते हैं कि पहले वाक्य में माँ ने कहा, उसके बाद अल्प विराम है, क्योंकि माँ कोई बात कहने वाली है, इसलिए उसने कहा उस जगह पर हमें थोड़ा रुकना पड़ता है क्योंकि बात को अलग करके दिखाना है। दूसरे वाक्य में रमेश, महेश और सुरेश, इन तीनों को अलग-अलग दर्शाने के लिए थोड़ा रुकना जरूरी है, इसलिए रमेश और महेश के पीछे अल्प विराम दिया गया है। तीसरे वाक्य में दो से ज़्यादा वस्तुओं को भी अलग दर्शाने के लिए उसके बीच में थोड़ा रुकना जरूरी है, इसलिए वहाँ पर अल्प विराम दिया गया है। तीसरा viramchihn है अर्ध विराम। तो आइए अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अल्प विराम से कुछ अधिक एवं पूर्ण विराम से कुछ कम ठहरने के लिए अर्ध viramchihn का प्रयोग किया जाता है। जैसे उदाहरण देखते हैं, एक और रमेश, सुरेश, कमलेश आदि नाराज हैं, दूसरी ओर कमला, विमला, कांता आदि भी नाराज है।
दूसरा उदाहरण, सूर्योदय हुआ, अंधकार दूर हुआ, पक्षी चहचहाने लगे और मैं सुबह घूमने चला गया। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अर्ध विराम का प्रयोग वाक्य में अल्प विराम से कुछ ज़्यादा ठहरने और पूर्ण विराम से कुछ कम ठहरने के लिए किया जाता है। ज़्यादातर इसका उपयोग एक मुख्य वाक्य और उसके साथ जुड़े उपवाक्य को दर्शाने के लिए किया जाता है। जैसे कि हमने दूसरे उदाहरण में देखा कि सूर्योदय हुआ, अंधकार दूर हुआ, वह मुख्य वाक्य है। उसके साथ कौन कौन सी क्रियाएं उपवाक्य के रूप में हुई वह दिखाया गया है। और पहले वाक्य में हम देखें तो यहाँ पर दो पक्षों की बात रखी गई है। उन दोनों बातों को अलग-अलग करने के लिए उसमें कुछ ज़्यादा ठहराव की ज़रूरत है, इसलिए भी उसमें अर्धविराम का उपयोग किया गया है। अगला viramchihn है प्रश्नवाचक चिन्ह या प्रश्नार्थ। किसी व्यक्ति से कोई जानकारी प्राप्त करने हेतु उपयोग में लिए जाने वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया जाता है। अर्थात जिस वाक्य में प्रश्न करने या प्रश्न पूछने का बोध होता हो वहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे विक्रम के पिता का क्या नाम है, आज कक्षा में कौन-कौन नहीं आया, महेश दिल्ली कब जाएगा। तो इन तीनों वाक्यों को अगर देखें तो हमें मालूम होता है कि इन तीनों में कोई ना कोई जानकारी प्राप्त करने हेतु प्रश्न पूछा गया है, इसलिए इन तीनों के पीछे प्रश्नवाचक चिन्ह या प्रश्नार्थ लगाया गया है। अगला viramchihn है विस्मयादिबोधक चिन्ह। तो आइए अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग विस्मय अर्थात आश्चर्य, खुशी, दुख, घृणा, करुणा, शोक, भय, हर्ष इत्यादि भावों का बोध कराने वाले शब्दों या वाक्यों के अंत में किया जाता है, इसलिए इसे विस्मयादिबोधक चिन्ह भी कहा जाता है। विस्मयादिबोधक चिन्ह को उद्गार चिन्ह या आश्चर्यजनक चिन्ह भी कहा जाता है। तो आइए दोस्तों इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। तो उसमें पहला उदाहरण है, वाह तुम्हारी क्या बात है। दूसरा है, हे भगवान तुम मेरी नैया कब पार लगाओगे। तीसरा है, अरे यह इतना ऊंचा कैसे चढ़ गया। तो दोस्तों यहाँ हम तीन उदाहरण देखते हैं, जिसमें पहला उदाहरण है वह हमें खुशी दर्शाता हुआ दिख रहा है कि जिसमें खुशी की भावना व्यक्त हुई है।
दूसरा जो उदाहरण है उसमें दुख की भावना व्यक्त हुई है और तीसरा जो वाक्य है उसमें विस्मय अर्थात आश्चर्य की भावना व्यक्त हुई है। तो जिन शब्दों या वाक्यों के अंत से इन भावनाओं को व्यक्त किया गया है उनके पीछे विस्मय आदि बोधक चिन्ह लगाया गया है। जैसे कि पहले वाक्य में वाह शब्द के पीछे और वाक्य के अंत में, उसी प्रकार दूसरे वाक्य में हे भगवान शब्दों के अंत में और वाक्य के अंत में, और तीसरे वाक्य में अरे शब्द के पीछे या वाक्य के अंत में लगाया गया है, जिनसे यह पता चलता है कि पढ़ते समय इन वाक्यों के पीछे हमें कौन सा भाव निहित रखना है। अगला viramchihn है अवतरण या उद्धरण चिन्ह। तो दोस्तों, अवतरण चिन्ह के दो प्रकार हैं। पहला है इकहरा अवतरण चिन्ह और दूसरा है दोहरा अवतरण चिन्ह। तो आइए दोस्तों, अब हम इन दोनों के बारे में जानकारी प्राप्त करें। तो सबसे पहले इकहरा अवतरण चिन्ह के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इकहरा उद्धरण चिन्ह या अवतरण चिन्ह का प्रयोग किसी कवि के उपनाम, पुस्तक के नाम, पत्र पत्रिका के नाम, लेख या कविता के शीर्षक आदि का उल्लेख करने के लिए किया जाता है। जैसे रामधारी सिंह दिनकर। दूसरा है रामचरितमानस के रचयिता तुलसीदास हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम पहले उदाहरण में देख सकते हैं कि रामधारी सिंह जो कि एक महान कवि है, उनका उपनाम दिनकर दिया गया है, इसलिए उस दिनकर शब्द को हमने एक हरे अवतरण चिन्ह में रखा है। दूसरे वाक्य में रामचरितमानस जो कि तुलसीदास जी रचित ग्रंथ है, इसलिए उस ग्रंथ के नाम को भी हमने एक अवतरण चिन्ह में रखा है। अब देखते हैं दूसरे अवतरण चिन्ह के बारे में जानकारी। किसी महत्वपूर्ण कथन या किसी के बोले हुए शब्द या वाक्यों या कहावत का उल्लेख करने के लिए दोहरे अवतरण या उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे महावीर ने कहा, अहिंसा परमो धर्मः। दूसरा है, नन्ही ने कहा, मैं तुम्हारी गंदी आदत छुड़ा कर रहूंगी। तो दोस्तों, यहाँ पर हम दोनों उदाहरणों को देखें तो पहले उदाहरण में महावीर स्वामी ने जो कहा है उन शब्दों को दो अवतरण चिन्ह या दो उद्धरण चिन्ह में रखा गया है और दूसरे वाक्य में नन्ही के बोले हुए वाक्य को अवतरण चिन्ह में रखा गया है, जो दोनों ही दो अवतरण या दोहरे अवतरण चिन्ह में रखे गए हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि जब किसी के बोले हुए शब्द या वाक्यों को लिखित स्वरूप में दिखाना हो तो उन्हें हमेशा हमें दो अवतरण या दो उद्धरण चिन्ह में दिखाना पड़ता है।
अगला viramchihn है योजक चिन्ह। तो आइए अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। योजक चिन्ह का प्रयोग निम्नलिखित परिस्थितियों में किया जाता है, जिसमें पहली है हिंदी में दो शब्दों को जोड़ने के लिए योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे माता पिता, पाप पुण्य, पढ़ना लिखना, स्वर्ग नर्क, गिरना गिराना इत्यादि जैसे सामासिक शब्द जो कि हम अलग अलग रूप में लिखते हैं तो उन्हें जोड़ने के लिए हम योजक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। दूसरी परिस्थिति है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे बहुत साधन, कम से कम इत्यादि जैसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषणों में इनका प्रयोग यानी कि योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगली परिस्थिति है पुनरुक्त शब्दों के बीच में भी योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे पात पात, डाल डाल, धीरे धीरे इत्यादि जैसे पुनरुक्त शब्दों को साथ में बोलने के लिए, संयुक्त रूप से बोलने के लिए बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अगला viramchihn है निर्देशक चिन्ह। तो आइए दोस्तों अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। निर्देशक चिन्ह का प्रयोग वाक्य में बात को स्पष्ट करने के लिए किया जाता है, जैसे मोहन ने अपने मित्रों राकेश, आकाश और अविनाश से पैसे मांगे। दूसरा है ग्राहक, इस पुस्तक का मूल्य क्या है? दुकानदार, इसका मूल्य पच्चीस रुपये है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने उदाहरणों में देखा कि मोहन ने अपने मित्रों, तो उनका निर्देश करते हुए बीच में निर्देशक चिन्ह रखा गया है कि कौन-कौन से मित्र है, जैसे राकेश, आकाश और अविनाश से ही पैसे मांगे हैं। तो पहले वाक्य में मित्रों का निर्देश करने के लिए निर्देशक चिन्ह का प्रयोग किया गया है। दूसरे वाक्य में ग्राहक दुकानदार से क्या पूछता है उसका निर्देश किया गया है और उसके उत्तर में दुकानदार ग्राहक से क्या कहता है या क्या उत्तर देता है उसका निर्देश करने के लिए बीच में निर्देशक चिन्ह रखा गया है। तो इससे हमें पता चलता है कि अगर हमें किसी का निर्देश करना हो, किसी व्यक्ति के द्वारा बोले गए शब्दों का निर्देश करना हो, तो हम वहाँ पर निर्देशक चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं। अगला viramchihn है कोष्ठक। तो आइए दोस्तों अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। किसी शब्द के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कोष्ठक का प्रयोग किया जाता है।
जैसे अध्ययन अर्थात पढ़ना हर एक क्षेत्र में लाभ देता है। दूसरा है विलोम अर्थात विरुद्धार्थ शब्द लिखिए। तीसरा क्षितिज अर्थात जहाँ धरती और आकाश मिलता दिखाई दे वह स्थान पर सूरज ढल रहा है। तो दोस्तों, यहाँ हमने तीन वाक्य में या तीन उदाहरण में देखा कि अध्ययन शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कोष्ठक में पढ़ना शब्द लिखा गया है, विलोम शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कोष्ठक में विरुद्धार्थ शब्द और क्षितिज शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए कोष्ठक में जहाँ धरती और आकाश मिलता दिखाई दे वह स्थान जैसा अर्थ उसमें लिखा गया है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किसी शब्द के अर्थ को वाक्य के बीच में अगर हमें स्पष्ट करना है तो उसे हम कोष्ठक में लिख सकते हैं। अगला viramchihn है हंस पद। तो आइए दोस्तों, अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। कुछ लिखते समय कोई शब्द या वाक्यांश छूट जाए तो हंस पद चिन्ह का प्रयोग करके हम उस छूटे हुए शब्द या वाक्यांश को उसकी सही जगह लिख सकते हैं। इस चिन्ह को विस्मरण चिन्ह भी कहा जाता है। विस्मरण का अर्थ होता है भूलना, इसलिए किसी भूले हुए या छूटे हुए शब्द को सही जगह पर लिखने के लिए हंस पद चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे मुझे घर जाना पड़ेगा, जिसमें घर शब्द लिखना भूल गए तो उसे हम बाद में हंस पद का उपयोग करके इस प्रकार लिख सकते हैं। दूसरा है तुम मुझे भूल जाना, जिसमें मत शब्द को हम लिखना भूल गए हो तो इस प्रकार हम हंस पद का उपयोग करके मत शब्द को इसके अंदर डाल सकते हैं। इस प्रकार हमारा पहला वाक्य जो पूरा होगा वो इस प्रकार होगा, मुझे घर जाना पड़ेगा, और दूसरा वाक्य है तुम मुझे भूल मत जाना, जिससे वाक्य के सही अर्थ तक हम पहुंच सकते हैं।